जय भोलेनाथ। सबसे ज़रूरी जो बात ध्यान रखने की है, आठ कंडे के आठ दिनों में, इस व्रत के आठ दिनों में कौन सी चीज़ है जो आपने बिल्कुल भी नहीं खानी है, वो है खट्टी चीज़ें। अगर आप कोई भी खट्टी चीज़ें खाते हैं, उससे आपका व्रत टूट सकता है। आप आठ दिन जो मर्ज़ी खा सकते हैं, वो मैंने आपको विधि में बताया है। बस पूजा करनी है आपने सुबह बिना खाए पिए, फिर पूरा दिन आप जो मर्ज़ी खाइए, आपकी मर्ज़ी है। शाम को भगवान की एक बार आरती कर लीजिए, जो आप पूजन करते हैं, धूप दीप। पर कोई भी खट्टी चीज़ आपने आठ दिन नहीं खानी है। यही इस व्रत का जो एक होता है विधान, जो आपने परहेज रखना होता है। और एक बात है कि भोलेनाथ को प्रसाद हमने क्या चढ़ाना है। हर रोज़ आप जो पूजा करते हैं, आपने कथा करनी है, आरती करनी है पूजा के समापन के बाद, जैसे सूर्य भगवान को आप अर्घ अर्घ जो देंगे, उसके बाद आपने प्रसाद जो जितने भी लोग बैठे होंगे सबने प्रसाद ग्रहण करना है। कभी भी मतलब सुच्चा मुंह बोलते हैं कि कथा के बाद नहीं रखते हैं, कुछ भी जूठा करें मुंह में, बेशक चीनी के कुछ दाने ही डालें, वो आपने प्रसाद खाना है। उसमें आपकी मर्जी है, आप हर रोज़ कोई प्रसाद रखना चाहें, बनाना चाहें, ना बनाना चाहें, लेकिन जिस दिन आप विसर्जन करोगे, उदापन करोगे, उदापन को या विसर्जन को, जो अगर आप उदापन करते हैं अंतिम दिन, उस दिन और और विसर्जन वाले दिन आपने भोलेनाथ के लिए प्रसाद बनाना है। आप सभी जानते होंगे या कुछ लोग नहीं जानते होंगे, भोलेनाथ का प्रिय प्रसाद जो गेहूं का आटा होता है उसे भूनकर चीनी डालना, जैसे हम बनाते हैं एक मीठा प्रसाद, वो भोलेनाथ के लिए प्रसाद बनाना है, जिसे कसार बोलते हैं। गेहूं के आटे का होता है, वो सूजी का नहीं होता, गेहूं के आटे का बनाना है। तो यही इस वीडियो में आपको बताना था। छोटी सी वीडियो है प्रसाद के बारे में। कोई भी आपका प्रश्न हो तो आप पूछ भी सकते हैं, कोई दुविधा हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई भी आपका सुझाव हो या प्रश्न हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।